हेलो, गुड आफ्टरनून, नमस्कार। सेवनटीन्थ बीपीएससी का मैं अब Polity सीरीज Current Affairs का अभी मैं डिस्कस करूंगा, या पार्ट वन होगा Polity सीरीज का। बहुत सारे सीरीज, लगभग थर्टीन सीरीज मैं Science and Technology का डिस्कस कर चुका हूं, वो ऑलरेडी प्लेलिस्ट में आपको होगा, और और भी सीरीज है, लेकिन कई स्टूडेंट के ऐसे डिमांड थे कि और भी सब्जेक्ट का Current Affairs कराया जाए। तो अ, bpsc का क्वेश्चंस पेपर को एनालिसिस करने के बाद वही चीज मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ, डिस्कस करूंगा, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है for the point of view BPSC. PT के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको मेंस में भी यूज किया जा सकता है, पूछ सकता है। क्लियर? लेकिन अभी पीटी पे फोकस कीजिए because it is the first gateway, है ना। इसी को दरवाजे को तोड़ेंगे तभी मेंस में पहुंचेंगे आप। इसमें दो है जो मैं थीम उठाया हूं, Cash for query और Dynamic Injuction, यानी गतिशील निषेधाज्ञा और पूछताछ के लिए नकद। देखिए, कोई भी स्टैटिक सब्जेक्ट है वह बहुत वास्ट होता है, उसमें से कौन सा सेक्शन, कौन सा थीम, कौन सा पार्ट इंपॉर्टेंट होता है, that is decided by the current affairs. जो Current Affairs में होगा वही आपसे पूछेगा। जैसे आपको इकोनॉमी में हो गया, इसी तरह ज्योग्राफी में हो गया, हिस्ट्री में नहीं होता क्योंकि हिस्ट्री में कुछ Current Affairs होते ही नहीं है। फिर भी इसमें भी होता है, किसी तरह का कोई रिवॉल्यूशन का सौ ईयर हो गया, डेढ़ सौ ईयर हो गया, दो सौ ईयर हो गया, तो that is maximum possibility होता है कि उससे questions पूछे, है ना। तो इसमें हम वही चीज डिस्कस करेंगे जो Polity से रिलेटेड है। क्लियर? चलिए शुरू करते हैं न्यूज से। What is the cash for query जो अभी चर्चा में है। देखिए, या ऐसा आरोप है संसद सांसद Mahua Moitra पे कि उन्होंने पार्लियामेंट में गौतम अदानी गौतम अडानी पे questions पूछने के लिए वह महंगे तोहफे लेती थी और पैसे लेती। क्लियर? अब इसमें हम पॉलिटिसा Polity में नहीं पढ़ेंगे किसने क्या कहा, कहाँ केस किया, किसका किया वक्तव्य है। अभी हमें अब हम यहाँ पे केवल यह देखेंगे कि पार्लियामेंट में questions पूछने का प्रोसीजर क्या है, वे क्या है, तरीका क्या है, कितने प्रकार के questions होते हैं, कौन से प्रकार के questions कैसे पूछे जाते हैं, ये हमारा यहाँ पे जरूरत है। क्लियर? चलिए, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि Mahua Moitra जो expensive गिफ्ट और मनी लेती थी to ask questions about the Gautam Adani in the parliament, तो what is the procedure for raising the questions? क्या प्रोसीजर है कि कोई सांसद संसद में questions पूछता है? देखिए, दो नियम है। पहला नियम है rule for procedure and conduct of business Lok Sabha का, जो रूल 32 टू 54 के तहत और स्पीकर का डायरेक्शन नंबर 10 से 18 के तहत कोई भी आदमी questions पूछ सकता है।
क्लियर। लेकिन कोई एमपी क्वेश्चंस पूछने के लिए सबसे पहले लोअर हाउस का जो सेक्रेटरी जनरल है उनको एडवांस में नोटिस उनको देना पड़ता है और नोटिस में बताना पड़ता है कि हाँ मेरा इंटेंशन है, हम क्वेश्चंस पूछेंगे। क्लियर। एक दिन में एक सांसद जो है पांच नोटिस ही दे सकता है क्वेश्चंस पूछने के लिए, जो ओरल और रिटन दोनों रूप में हो सकता है, मौखिक और लिखित रूप में, एक डे। लेकिन इसमें क्वेश्चंस जो है वह पंद्रह दिन एडवांस होना चाहिए। Notice period question is not less than fifteen year, fifteen days sorry, पंद्रह दिन से कम नहीं होना चाहिए। आया बात समझ? यानी दो रूल है, एक रूल है अ, अ, क्या बोलते हैं, लोकसभा में प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम, और लोकसभा के निर्देशों जो अध्यक्ष के निर्देश होते हैं, निर्देश अट्ठा टेन दस से अठारह तक। इसके लिए निचले सदन के महासचिव को नोटिस देना पड़ता है, है ना। एक दिन में पांच ही कर सकते हैं, किसी भी दिन पांच से अधिक सूचनाएं देने की अनुमति नहीं है। पंद्रह दिन से प्रश्न सूचने की अवधि पंद्रह दिन से कम नहीं होती है। आगे बात समझ में। चलिए अब देखते हैं क्या तरीका है पूछने का। ये तो प्रोसीजर हो गया उनका पूछने का, अब तरीका क्या है पूछने का। देखिए दो तरीका, there are two way, there are two ways that MP can ask the questions. Notice, notice देता है ना, तो नोटिस दे सकता है। पहला है उन सब एमपी के पास अपना एक ऑनलाइन मेंबर पोर्टल होता है, उनका आईडी होता है, पासवर्ड होता है, उसे एक्सेस कीजिए, वहां पे क्वेश्चन दीजिए, नोटिस दे दीजिए, है ना। दूसरा होता है प्रिंटेड फॉर्म में, जो पार्लियामेंट नोटिस बोर्ड से लेके आप प्रिंटेड फॉर्म में भी क्वेश्चन नोटिस दे सकते हैं। लेकिन इसमें नेक्स्ट स्टेज क्या होता है, लोकसभा का स्पीकर जो है आपके नोटिस को एग्जामिन करते हैं, परीक्षण करते हैं कि वह रूल के तहत ही है कि नहीं। जब जो रूल, दो रूल हम डिस्कस किए हैं, अगर उनको लगता है कि आपका क्वेश्चन या आपके क्वेश्चंस का कोई पार्ट रूल के तहत नहीं है तो वह एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे, एडमिसेबल ही नहीं होगा। आया बात समझ में? दो तरीका, दो रूल, ठीक। अब हम आते हैं, ऑनलाइन पोर्टल से दे सकते हैं, सूचना कार्यालय में उपलब्ध मुद्रित प्रपत्रों के माध्यम से, और लोकसभा निर्णय लेता है कि कोई प्रश्न या उसका भाग स्वीकार्य है या नहीं है। अब आते हैं प्रश्न कितने तरह के होते हैं। क्लियर। देखिए जो भी प्रश्न पूछा जाते हैं संसद में वह चार तरह के होते हैं, पार्लियामेंट या लोकसभा का केस है, है ना। starred होते हैं, unstarred होते हैं यानी तारांकित, अतारांकित और short-notice questions यानी अल्प सूचना प्रश्न होते हैं, और कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो प्राइवेट मेंबर से रिलेटेड होते हैं, निजी सदस्यों से संबंधित प्रश्न। क्लियर। अब तारांकित प्रश्न जो होता है यह सांसद द्वारा ही पूछे जाते हैं और उसका आंसर जो भी मिनिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन है उस मिनिस्ट्री के इंचार्ज उसका आंसर देते हैं। यह आंसर जो होता है यह एक दिन में एक ही starred questions पूछा जाते हैं, तारांकित क्वेश्चन, है ना। और यह भी पंद्रह दिन एडवांस सबमिटेड करना पड़ता है, यानी तारांकित प्रश्न कम से कम पंद्रह दिन पहले जमा करने होंगे होते हैं। आया बात तारांकित प्रश्न।
क्लियर। या ओरली जवाब दिया जाता है। कोई भी क्वेश्चंस अगर मॉरल, ओरली यानी मौखिक रूप से जवाब दिया जाता है तो उसमें काउंटर क्वेश्चंस पूछने की अलाउ होता है। नेक्स्ट आते हैं अतारांकित क्वेश्चंस, unstarred questions. या जो है रिटर्न रिप्लाई मिनिस्ट्री द्वारा दिया जाता है, यह भी पंद्रह दिन एडवांस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन, या कोई इमरजेंसी अचानक आ गया तो अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस है, यानी लोगों के लिए वह इंपॉर्टेंस है, तब यह क्वेश्चन पूछा जाता है। चूंकि अर्जेंट है इसलिए दस दिन का नोटिस पीरियड है इसका, है ना। यह भी ओरली दिया जाता है, इसलिए इसका भी सप्लीमेंट्री क्वेश्चन यानी काउंटर क्वेश्चन पूछने का अलाउ होता है। जो नेक्स्ट होता है question to the private member, यानी निजी सदस्य से, से, से को संबोधित क्वेश्चंस। इसमें होता है किसी निजी सदस्य से प्रश्न स्वयं सांसद, एमपी देमसेल्फ, स्वयं सांसद को संबोधित किया जाता है। ये चार तरह के प्रश्न होते हैं। तो इसी में से आपको पूछ सकता है कि निम्नलिखित में किस तरह के प्रश्न को ओरली आंसर दिया जा सकता है, या सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस पूछा जाता है, यानी सहायक क्वेश्चंस पूछा जा सकता है, इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं। नेक्स्ट जो है वह है Dynamic Injuction, यानी गतिशील निषेधाज्ञा क्या होता है। देखिए गतिशील निषेधाज्ञा है, दिल्ली हाई कोर्ट जो है वह लगाया और उसमें केस किसने किया था, Star Private India Limited. Actually world cup उस समय हो रहा था, तो वर्ल्ड कप में कुछ प्राइवेट जो जो प्रसारक थे, ब्रॉडकास्टर थे, उन्होंने आईसीसी मैच तो इनको पता चल गया कि वो प्रदर्शन, वो ब्रॉडकास्ट करेंगे और इनके पास राइट था, इसलिए इन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट में आ गया। दिल्ली हाई कोर्ट क्या किया कि पांच अक्टूबर से मैच होने वाला था, चार को ही यह Dynamic Injuction लगा दिया, यानी आप नहीं प्रसारित कर सकते। आए बात समझ में। अब यहाँ पे कई चीज है। अब यह जो Dynamic Injuction से पहले आपको देखना पड़ेगा कि दिल्ली हाई कोर्ट किस एक्ट के तहत यह Dynamic Injuction लगाया है ना। तो कौन सा एक्ट, कॉपीराइट एक्ट के तहत। कॉपीराइट एक्ट के तहत वह Dynamic Injuction लगाया। अब कॉपीराइट एक्ट कहां से आता है? कॉपीराइट एक्ट आता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से, है ना, आईपीआर। और आईपीआर समझने से पहले हमको समझना पड़ेगा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या है। अब ये सारे चीज समझ लेंगे तब समझेंगे कि Dynamic Injuction क्या है। देखिए इसी को बोलते हैं, कोई भी एग्जाम है ना, इंफॉर्मेशन एनफ नहीं होता है, इंफॉर्मेशन का एसोसिएशन आप कर पाते हैं कि नहीं कर पाते, इसलिए तो कंपटीशन का तैयार तैयारी अलग से किया जाता है। नहीं तो यूनिवर्सिटी में पढ़ के लोग नहीं कंपटीशन, यूनिवर्सिटी में आप बहुत सारे इंफॉर्मेशन गैदर कर लेते हैं, बट वह कैपेबिलिटी नहीं होता है कि कैसे उसको आप एसोसिएट कर दे। क्लियर। तो सबसे पहले देखिए आईपी क्या होता है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या होता है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी नाम से ही पता चल रहा है, इंटेलेक्चुअल यानी यह होता है क्रिएशन ऑफ माइंड, या माइंड का कृति, माइंड का क्रिएशन। जैसे किसी तरह का कोई आविष्कार, कोई लिटरेरी साहित्यिक, कोई आर्टिस्टिक वर्क, कोई डिजाइन, कोई सिंबल, कोई नेम, कोई इमेज, यह सब क्या होता है? यह सब है माइंड का क्रिएशन।
है ना। अब ये सारे चीज अगर हम कॉमर्स में यूज कर रहे हैं तो वह एक एक्ट के तहत हमको प्रोटेक्टेड होगा। तो यह आदमी का जो माइंड का जो क्रिएशन है उसको प्रोटेक्ट किया जाता है, क्योंकि यह भी इनका राइट है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, यह प्रोटेक्ट किया जाता है लॉ के तहत, है ना। अब कई क्रिएशन होते हैं जैसे पेटेंट एक्ट के तहत, कॉपीराइट एक्ट के तहत, ट्रेडमार्क, ट्रेड सीक्रेट, इसके तहत प्रोटेक्ट किया जाता है। प्रोटेक्ट करने से जो आदमी जो क्रिएशन किए हैं वह रिकॉग्नाइज भी होता है और उनको फाइनेंशियल बेनिफिट भी मिलता है, वह पैसे भी कमाते हैं। क्लियर। और इस तरह करने से सार्वजनिक हित में भी होता है, क्योंकि उनका क्रिएशन प्रोटेक्ट होता है, और इस तरह करने से क्रिएटिविटी और इनोवेशन जो है वह फ्लरिश होता है। आए बात समझ में? यह है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, है ना, बौद्धिक संपदा, जो व्यापक सार्वजनिक हित के लिए सही संतुलन बनाता है, यह इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। अब इसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक्ट है। अब यह कई तरह के होते हैं, पांच तरह के होते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। ट्रेडमार्क होते हैं, कोई ट्रेडमार्क, कोई कॉपीराइट, पेटेंट, कोई आविष्कार कर दिया, कोई डिजाइन है, इंडस्ट्रियल डिजाइन है, कोई ट्रेड सीक्रेट है, है ना। अब जैसे मान लीजिए कि कोई होटल में उनका अपना सीक्रेट है, उनका अपना रेसिपी है, उनको अगर कोई कॉपी कर लिया तो उनका ट्रेड सीक्रेट है, ट्रेडमार्क हो गया, कॉपीराइट, या जब मान लीजिए कोई किताब लिखे, कोई म्यूजिक बनाए, कोई उनका ध्वनि है अपना, है ना, जैसे अमिताभ बच्चन की आवाज़ है, बिना उनसे पूछ, पूछे हुए उनकी आवाज़ को आप इस्तेमाल कमर्शियल पर्पस में नहीं कर सकते, उन प्रोटेक्टेड है उनका खुद का आवाज़ कॉपीराइट एक्ट के तहत। तो all are come under the intellectual property rights, यानी बौद्धिक संपदा अधिकार। इसमें से जो यह Dynamic Injuction है वह दिया गया है कॉपीराइट एक्ट के तहत। तो अब हम देखेंगे कि कॉपीराइट एक्ट क्या है। कॉपीराइट एक्ट, कॉपीराइट्स मीन्स क्या होता है, कोई साहित्यिक लिटरेरी, कोई ड्रामेटिक यानी नाटकीय, कोई म्यूजिकल यानी संगीत, कोई आर्टिस्टिक वर्क यानी कलात्मक कार्य, है ना, सिने-, सिनेमेटोग्राफ, फिल्म या साउंड रिकॉर्डिंग, उनका साउंड रिकॉर्डिंग, ये सारे प्रोटेक्ट होते हैं कॉपीराइट एक्ट 1957 के तहत। इनका काम ही होता है कि सेफ गार्ड करे, सुरक्षा करे क्रिएटिव वर्क, जो आदमी क्रिएटिव किया है। क्यों? क्योंकि उनका वह बौद्धिक संपदा है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। क्लियर। इसी एक्ट के तहत वह Dynamic Injuction लगाया गया। अब देखिए Dynamic Injuction क्या होता है। Dynamic Injuction गतिशील निषेधाज्ञा तो नॉर्मल है, किसी चीज को रोक देना या कोर्ट द्वारा लगाया जाता है, है ना, किसी चीज को रोक देना। लेकिन गतिशील यहां पे जुड़ गया, इसका मतलब है कि वह काम नहीं होने से पहले रोक दिया गया। ध्यान से समझिएगा, यह छोटा छोटा नुआंस है ना जो एग्जाम में आदमी स्लिप करता है।
निषेधाज्ञा गतिशील, अब इसका गतिशील का मतलब हो गया कि देखिए वह पांच अक्टूबर से शुरू होने वाला था मैच, चार अक्टूबर को इसने निषेधाज्ञा लगा दिया, तो निषेधाज्ञा यानी इंजेक्शन लगा दिया पांच को शुरू, यानी वह काम हुआ भी नहीं था, कोर्ट को ऐसा अनुमान लगा लगा कि यह काम हो सकता है, उन्होंने यह निषेधाज्ञा पारित कर दिया कॉपीराइट एक्ट के तहत, तो इसको बोला गया क्या, Dynamic Injuction यानी गतिशील निषेधाज्ञा। आया बात समझ में? यानी यह तभी दी जाती है जब अदालत उसका पहचान करती है कि कॉपीराइट हो सकता है इसमें उनका वायलेट हो, यानी उसको जारी करने से पहले, वितरित करने से पहले, बनाए जाने से पहले उनके सुरक्षा के लिए गतिशील निषेधाज्ञा पारित, यानी कोई काम होने से पहले, before they are publicly released, distributed and created, उस पे निषेधाज्ञा लग गया। That's why it is called the dynamic injunction. बड़ा इंपॉर्टेंट है, या छोटी छोटी बातें कई बार स्लिप कर जाते हैं एग्जामिनेशन में, क्योंकि वहां पे एग्जाम में कई बार प्रेशर होते हैं, अच्छी तरह कंसेप्ट नहीं होता, जिसके कारण स्लिप हो जाते हैं। आ गया समझ में, गतिशील निषेधाज्ञा। तो यही आपने दो चीज सीखा है ना, एक Cash for query है ना, और दूसरा Dynamic Injuction. इसका पीडीएफ हमारा टेलीग्राम चैनल है TiwariGeneralStudy, वहां पे डाल दूंगा, वहां से देख लीजिएगा, उसको भी ज्वाइन कर लेंगे। अगर इंफॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब, और कोई ऐसा डाउट हो तो प्लीज कमेंट के तहत जरूर पूछेंगे, मैं रियल टाइम रिप्लाई करने का कोशिश करूंगा। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.